मेरे प्यारे देश्वासियों, आपको वो दिन याद जरूर होंगे जब छोटा भीम टीवी पर आना शुरू हुआ था, बच्चे तो इसे कभी भूल नहीं सकते, कितना excitement था छोटा भीम को लेकर, आपको हैरानी होगी कि आज धोलगपुर का धोल सिर्फ भारत में नहीं, बल अरे दूसरे animated serials, कृष्णा, हानुमान, मोटू, पतलू के चाहने वाले भी दुनिया भर में है, भारत के animation characters, यहां की animation movies, अपने content और creativity की वज़े से, दुनिया भर में पसंद की जा रही हैं, आपने देखा होगा, कि स्मार्ट फोन से लेकर, cinema screen तक, gaming console से लेकर, virtual reality तक, animation हर जगह मोजूद है, animation की दुनिया में भारत नई क्रांती करने की रहा पर है, भारत के gaming space का भी तेजी से विस्तार हो रहा है, Indian games भी इन दिनों दुनिया भर में popular हो रहे हैं, कुछ मैंने पहले मैंने भारत के leading gamers के साथ मुलाकात की थी, तब मुझे Indian games की amazing creativity और quality को जानने समझने का मोखा मिला था, वाकई देश में creative energy की एक लहर चल रही है, animation की दुनिया में made in India और made by Indians चाया हुआ है, आपको यह जानकर खुशी होगी, कि आज भारत के talent वेदेशी production का भी एहम हिस्सा बन रहे हैं, अभी वाली spider man हो या transformers इन दोनों movies में हरी नारायन राजीव के contribution को लोगों ने खुप सराहा है, भारत के animation studios, डिजनी और Warner Brothers जैसी, दुनिया के जाने माने production companies के साथ काम कर रहे हैं, साथियों, आज हमारे ववा original Indian content, जिसमें हमारी संस्कृति की जलक होती हैं, वो तयार कर रहे हैं, इन्हें दुनिया भर में देखा जा रहा है, animation sector, आज एक ऐसी industry का रूप ले चुका है, जो दूसरी industries को ताकत दे रहा है, जैसे इन दिनों, वी आर टूरिजम बहुत फेमस हो रहा है, आप virtual tour के माध्यम से अजन्ता की गुफाओं को देख सकते हैं, कोनार्क मंदीर के कोरिडोर में टहल सकते हैं, या फिर वारानसी की घाटों का आनंद ले सकते हैं, ये सभी वी आर एनिमेशन भारत के क्रियेटर्स ने तयार किये हैं, वी आर के माध्यम से इन जगहों को देखने के बाद कई लोग वास्त्रिक्ता में इन परेटन सलो का दोरा करना चाहते हैं, यानि तूरिस्ट डेस्टिनेशन का वर्चुल टूर लोगों के मन में जिग्यासा प्यदा करने का माध्यम बन गया है, आज इस सक्टर में एनिमेटर्स के साथ ही स्टोरी टेलर्स, राइटर्स, वाइस ओवर एक्सपर्ट्स, मुजिशियन्स, गेम डेवलपर्स, वी आर और एए आर एक्सपर्ट्स उनकी भी मांग लगातार बढ़ती जा रही है, इसलिए मैं भारत के युवाओं से कहूंगा अपनी क्रियेटिविटी को बिस्तार दे, क्या पता दुनिया का अगला सुपर हिट एनिमेशन आपके कंप्यूटर से निकले, अगला वाइरल गेम आपका क्रियेशन हो सकता है, एजुकेशनल एनिमेशन में आपका इनोवेशन बड़ी सफ़ता हसिल कर सकता है, इसी 28 अक्तूबर को यानि कल वर्ल एनिमेशन डेख भी मनाये जाएगा, आईए हम भारत को ग्लोबल एनिमेशन पावर हाउस बनाने का संकरपले,